स्वागत है दोस्तों आपका confusion 9.2.11 में। दोस्तों यहाँ बिहार बोर्ड से जो इंटर का जो छात्र हैं, जो इस बार परीक्षा दिए हैं बिहार बोर्ड इंटर ट्वेल्थ का, उनके दिल की धड़कन बढ़ गई होगी क्योंकि कल जारी होंगे बिहार बोर्ड इंटर परीक्षा 2019 के नतीजे। तो पूरा न्यूज़ क्या है वो देख लीजिए और कहाँ पे जारी होंगे, कैसे देखेंगे वो भी यहाँ पे बताया गया है। तो यहाँ पे लिखा गया है, बिहार बोर्ड इंटर रिजल्ट 2019 की घोषणा कल होगी। कल बिहार बोर्ड इंटर की तीनों स्ट्रीम तीनों स्ट्रीम में कला, विज्ञान, वाणिज्य और वोकेशनल का रिजल्ट एक साथ जारी होगा। बिहार बोर्ड इंटर मूल्यांकन 2 मार्च से शुरू हुआ था। इस बार रिकॉर्ड समय में नतीजों की घोषणा की जा रही है। नतीजे कल दोपहर एक बजे जारी किए जाएंगे। एक बजे जारी किए जाएंगे। हो सके सर्वर में प्रॉब्लम हो जाएगा या फिर अचानक से लोड बढ़ने के कारण वो शाम तक क्लियर हो जाएगा। तो दोस्त कल आप लोग पैसेंस बनाए रखिएगा। एक बजे यहाँ जारी किए जाएंगे लिखा हुआ है, लेकिन हो सकता है देर शाम भी हो सके सर्वर पे ज़्यादा लोड रहने के कारण। तो घबराइएगा नहीं, कल तक आपका रिजल्ट जारी हो जाएगा। शिक्षा विभाग के अपर सचिव आर के महाजन और बोर्ड अध्यक्ष आनंद किशोर रिजल्ट को बोर्ड वेबसाइट पर जारी करेंगे। विद्यार्थी www.livehindustan.com पर रिजल्ट से जुड़ी हर अपडेट देख सकेंगे। तो ये ऑफिशियल वेबसाइट नहीं है, आपका ऑफिशियल वेबसाइट जो बिहार बोर्ड का है ऑफिशियल वेबसाइट, वहाँ से आप जाकर अपना रोल कोड, रोल नंबर जो भी होगा वो इंटर करके जो भी मांगेगा अपना मार्कशीट आप चेक कर सकते हैं। और यहाँ पे कुछ डाटा है, बता दें कि इस बार इंटर परीक्षा में कुल तेरह लाख पंद्रह हजार तीन सौ इकहत्तर परीक्षार्थी शामिल हुए थे। परीक्षा 6 से 16 फरवरी तक चली थी। हर दिन दो पाली में परीक्षा ली गई थी। तीनों संकाय का रिजल्ट एक साथ जारी की जाएगी। इंटर का मूल्यांकन मार्च के पहले सप्ताह से शुरू हुआ था। 10 से अधिक दिन मूल्यांकन कार्य चला। पहली बार मार्च में मिलेगा रिजल्ट। बोर्ड, बोर्ड द्वारा पहली बार मार्च में रिजल्ट जारी की जा रही है। चूंकि 2007 में समायोजन होने के बाद हर साल मई के दूसरे सप्ताह के बाद ही रिजल्ट निकलता रहा है। 2014 से 2018 तक की बात करें तो मई तीसरे और चौथे सप्ताह में इंटर का रिजल्ट जारी हुआ है, लेकिन इस बार परीक्षा खत्म होने के मात्र चौवालीस दिनों के बाद ही रिजल्ट जारी होगा। तो यहाँ पे था। और पिछले बार का जो रिजल्ट था वो हर वर्ष बिहार बोर्ड इंटर में करीब 12 से 13 लाख स्टूडेंट्स हिस्सा लेते हैं। वर्ष 2018 की इंटर परीक्षा में 12 लाख से ज़्यादा परीक्षार्थियों ने हिस्सा लिया था। 2018 में इंटर की परीक्षा 6 फरवरी से 16 फरवरी के बीच तेरह सौ चौरासी केंद्रों पर हुई थी। बिहार बोर्ड इंटरमीडिएट में कुल बावन पॉइंट नाइन फाइव प्रतिशत स्टूडेंट पास हुए थे और आर्ट्स का जो पास प्रतिशत था वो तिरसठ पॉइंट वन टू, कॉमर्स का था नाइन्टी वन पॉइंट थ्री टू और साइंस का जो था सबसे कम था पिछले बार चौवालीस दशमलव सेवन वन परसेंट ही केवल साइंस में पास हो पाए थे दोस्तों।
तो इस बार इंतज़ार कीजिए, इस बार बहुत ही कल पता चलेगा कि कैसा रिजल्ट गया है लोगों का। और इस हिसाब से अब लोग कोचिंग लोगों का भी जल्द वहाँ भी कोचिंग वगैरह इंस्टीट्यूट में भी एडमिशन चालू हो जाएगा दोस्तों, और कॉलेज में भी एडमिशन की प्रक्रिया चालू हो जाएगी रिजल्ट निकलने के बाद। तो यहाँ पे बहुत लोग अपने कैरियर के प्रति होंगे, सजग होंगे और आगे क्या करना है डिसाइड करके रखे होंगे दोस्तों। तो आपके उज्जवल भविष्य के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत शुक्रिया। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।